एक चीज़ बहुत ही अमेजिंग सीखी है मैंने, वो ये कि आप लोगों से सब्सक्राइब करवाना बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड काम है। और आज मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ कि अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हो तो बिना सब्सक्राइब किए हुए जाओगे नहीं, क्योंकि आज की वीडियो आपके Android app development के करियर में बहुत ही इंपॉर्टेंट वैल्यू एडिशन करने वाली है। ओके, तो आज की वीडियो में हम क्या बनाने वाले हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अभी तक जो भी छुटकू छुटकू चीज़ें हमने बनाई थी, आज उससे बवाल चीज़ बनाने वाले हैं। ओके, तो देखो यहाँ पे आज का है, ये देखो, ये कार्ड जो है ये देखने में आपको बहुत सिंपल लग रहा होगा, ठीक है, और आप ये देख के सोच रहे होगे अरे यार इसमें क्या रखा है, ठीक है, लेकिन इसमें बहुत कुछ रखा है, बहुत कुछ। अगर आप एक बहुत बिगनर लेवल पे Canvas सीख रहे हो ना तो इसमें बहुत कुछ रखा है। सोचो मैं इतना एक्साइटेड हूँ इस चीज़ के लिए, तो आप कितना एक्साइटेड होगे। एक एक चीज़ मैं आपको इसमें स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि ये जो कर्व्स है वो कैसे आप इस पर बना सकते हो, ये कार्ड पूरा कैसे बना सकते हो बिना थर्ड पार्टी लाइब्रेरी इस्तेमाल किए हुए। ओके, तो आज की वीडियो में एकदम डिटेल में जाने वाले हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हो और अभी से ये वीडियो पे आप आ गए हो तो मैं बता दूं आपको नहीं समझ में आने वाला। ओके, तो वो चीज़ समझने के लिए आपको ये वीडियो जो है ना मेरे, ये यहाँ पे ये कुछ वीडियोस पड़े हुए हैं सात आठ, ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है। एटलीस्ट तीन चार स्टार्टिंग के तो आपको देखने ही पड़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे canvas basics, canvas basic two, ये सब आपको देखना पड़ेगा। और ये पाथ के बारे में तो खास करके, क्योंकि इसी से सब कुछ पॉसिबल है। ओके, तो इसको बनाने वाले हम, तो इसको ब्रेक डाउन करते हैं सबसे पहले। तो देखो इसको एज्यूम करो एक बेसिक सा रेक्टेंगल है ये, ठीक है, बेसिक सा रेक्टेंगल है और उस पर कर्व्स लगा दिए गए हैं, ये कर्व, ठीक है, इधर कर्व है और इधर कर्व है और बीच में क्या लाइंस ड्रॉ कर दिए गए हैं, ठीक है, लाइंस ड्रॉ कर दी गई। उसके ऊपर से एक और वो है क्या आ, मतलब एक और, मतलब ऐसा कह सकते हो कि जैसे दो है, दो है, आपको लग रहा होगा दो है, लेकिन ये एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आधा मैंने ये कलर कर दिया, इसका आधा मैंने ये कलर कर दिया। उसके बाद से इसमें देखो, इसमें जो टेक्स्ट स्टार्ट हो रही है ना वो नीचे से स्टार्ट हो रही है ऐसे। ये अगर आपको देखने में सिंपल लग रहा है, आपने कभी ऐसे ट्राई नहीं किया तो ट्राई करके देखो, आपको नहीं समझ में आएगा कैसे होता है। अगर आएगा भी तो ये इधर उधर भागने लगेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उतना टफ नहीं है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। ओके, डिजाइनिंग में हर एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फिर ये जो चीज़ है ये तो है ही, ठीक है, बाकी ये लाइंस कैसे ड्रॉ किए मैंने, वो वो भी कर्व लाइंस है यहाँ पे, ठीक है। और इसका इस्तेमाल करके आप और भी चीज़ें, और भी मस्त मस्त लाइंस कैसे ड्रॉ कर सकते हो Canvas में। यहाँ पे देखो ये जो ये जो कर्व्स लगे हैं ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे एक कर्व लगा हुआ है, फिर वही यहाँ पे कर्व लगा हुआ है, उसके बाद से एक दो तीन चार। और मैं एक चीज़ बता दूं कि ये पूरा रिस्पॉन्सिव है, बहुत ही बेहतरीन काम करता है। आप इधर के कार्ड्स मतलब इधर के सर्कल बढ़ाना चाहो तो ये भी बढ़ा सकते हो, ये बढ़ाना चाहो तो ये भी बढ़ा सकते हो। तो चलो फटाफट, मैं जितना एक्साइटेड हूँ ना उतना एक्साइटेड आप भी हो मुझे लगता है, तभी आप यहाँ तक वीडियो ये देख रहे हो। तो चलो मैं आपको आज सिखाता हूँ, और ट्रस्ट मी ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान, ठीक है। अभी तक जितने भी वीडियोस मैंने बनाए थे ना उसमें कोड करके मैं बताया था आपको, लेकिन इसमें मैं step by step line by line मैं आपको समझाऊंगा, कोड नहीं करूंगा। कोड मैंने इसलिए करके रख लिया क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, बीस पच्चीस मिनट की वीडियो हो जाती है जिसका कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। आप थोड़ा थोड़ा करके देखोगे, भगा के देखोगे, तो डायरेक्ट आप देखो और इसको अप्लाई करो, ओके। यहाँ पे देखो कि मैंने ये बेसिक सेटअप है, ठीक है, ये आप कर लेना। मैं हर वीडियोस में ऐसे ही करता हूँ, एक प्रीव्यू फंक्शन बनाता हूँ मैं यहाँ पे, और उसके बाद से क्या ये जो नॉर्मल फंक्शन है वो बनाता हूँ, और यहाँ पे मेरा प्रीव्यू दिखना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये तो आप कर ही लेना, ओके। अब देखो अभी तक हमने किस पे काम किया था, Canvas पे काम किया था, लेकिन अब हम डायरेक्ट कंपोजेबल फंक्शन पे काम करेंगे। वो इसीलिए क्योंकि अगर मान लो कि आप कोई भी डिज़ाइन बनाते हो, जैसे हमने ये डिज़ाइन बनाया है, ठीक है, तो आप एक एक चीज़, ये टेक्स्ट जो है हर एक चीज़ Canvas में अगर ड्रॉ करने जाओगे तो आपका माथा ख़राब हो जाएगा भाई, ठीक है। वो इसीलिए क्योंकि उस पर कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा, है ना। लेकिन अगर आप ये वीडियोस देख लोगे तो आपको कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं लगने वाला सौ टका, लेकिन अगर आप नहीं देखते हो अगर, तो इसीलिए मैंने ये इस कंपोजेबल फंक्शन के साथ ही बनाया है ताकि आप जितना कस्टमाइजेशन आप करना चाहो, इसमें जो भी चीज़ दिखाना चाहो आप दिखा सकते हो, क्योंकि ये पूरा रिस्पॉन्सिव है, ओके। तो चलो मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे एक बॉक्स ले लिया है, ठीक है। इस बॉक्स का कितना है width thirty D P, sorry three hundred D P, ठीक है। पैडिंग लिया है यहाँ पे और हाइट लिया है कितना, एक सौ बीस, ठीक है। अभी देखो ये तीन सौ मैंने क्यों लिया है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जैसे मान लो कि मेरे को एक हॉरिजॉन्टल वहाँ पे स्क्रोलर लगाना है, ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल स्क्रोलर लगाना है तो मैं चाहता हूँ कि जो इसका नेक्स्ट वाला, जैसे पहला कार्ड ये दिखा, उसके बाद से दूसरा जो कार्ड दिखे ना वो थोड़ा सा दिखता रहे, वो सही इफेक्ट देता है, तो यूज़र को पता भी पड़ता है कि हाँ इसके बाद कुछ है। नहीं तो एक ही कार्ड रहेगा तो वो स्क्रोल भी नहीं करेगा, ऐसे दिमाग पर नहीं चढ़ता है। आपने प्ले स्टोर में देखा ही होगा ऐसे। और हाइट मैंने इसका हाइट यहाँ पे सेट करके रखा है, ठीक है। तो समझ लो कि ये हमारा क्या है, Canvas है। क्या है हमारा, Canvas है, उसके अंदर हमने ये सब ड्रॉ कर दिया है। अब देखो जो अपना मॉडिफायर फंक्शन होता है ना, ठीक है, उसके अंदर हम डायरेक्टली Canvas के फंक्शन को या फिर Canvas ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। और मॉडिफायर हमको ऐसे फंक्शंस देता है जिसका आ, मतलब जो Canvas के स्कोप्स रखते हैं अपने अंदर, ठीक है, जिसके अंदर हम Canvas वाली जो भी चीज़ें होती हैं, ऐसे कस्टम यूआई ड्रॉ करना है तो वो सब हम इसके अंदर ड्रॉ कर सकते हैं। यही तो बवाल है भाई, यही तो बवाल है, ठीक है। तो अब देखो ड्रॉ विथ कैश हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है और यहाँ पे ऑन ड्रॉ विथ कंटेंट, ये देखो ये जो फंक्शंस है ना, ये मैं आपको आने वाले वीडियोस में बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझा दूंगा। लेकिन सबसे पहले आप क्या है ये बेसिक्स तो एटलीस्ट समझ जाओ। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि यहाँ पे हाइट एंड विड्थ यहाँ पे पहले मैंने निकाल लिया है और ये ज़्यादा कुछ नहीं है, इस यही हाइट एंड विड्थ है, ठीक है। अब क्योंकि Canvas पे हम लोग काम कर रहे थे इतने दिन से, तो वहाँ पे हमने ये देखा है, तो इसमें तो कोई कन्फ्यूज़न होगा नहीं हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो सर्कल्स मैं ये ड्रॉ करने वाला हूँ ना, इसका रेडियस मेरे को पता होना चाहिए कि सर्कल होने कितने वाला है, ठीक है। तो मैंने बीस फ्लोट वैल्यू चलता है यहाँ पे, ठीक है, खाली फ्लोट वैल्यू चलता है, तो ये आपको रेडियस बीस लेना पड़ेगा, ठीक है, वो भी फ्लोट में। अब देखो ये जो चीज़ है ना, ये बहुत ही बवाल चीज़ है, इसी के वजह से सब कुछ पॉसिबल हो पाया, ठीक है। तो यहाँ पे पाथ है और ये पाथ बहुत ही अमेजिंग चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ से एक छोटा सा कॉमन सेंस लगाओ ना कि देखो अब मेरे पास क्या है कि यहाँ पे जो यहाँ पे आ, मैं इधर से समझाता हूँ कि देखो मेरे पास यहाँ पे ये जो सर्कल्स आए हुए हैं, ठीक है, इसको क्या हो गया हम लूप में चला दें इंस्टेड ऑफ कि हम क्या करें एक एक करके हम यहाँ पे स्पेस सेट करें। तो लूप में चलाएंगे तो कितना आसान हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से थोड़ा सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके हम इसके इसके बीच का स्पेसिंग भी सेट कर सकते हैं, तो ऑटोमेटिक वो क्या करेगा एडजस्ट कर लेगा अपने आप को। तो है ना मस्त चीज़, बस इसी ट्रिक का। अब देखो अभी मैंने इसमें लूप का इस्तेमाल करके किया है, क्योंकि अभी मैं आपके लिए ये वीडियो थोड़ा सा इजी बनाना चाहता हूँ। बाद में हम इस पर पाथ इफेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली ये पाथ का इस्तेमाल करके भी आप इसको ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, तो उससे और अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। लेकिन अगर डायरेक्ट पाथ का पाथ को अप्लाई करोगे ना तो वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड पड़ जाता है, ठीक है, क्योंकि पाथ में क्या होता है कि लाइंस को हमको मैच कराना होता है, ओके। लेकिन इसके इस केस में हमें कुछ भी नहीं करना है और बहुत ही सिंपली ये चीज़ हो जाता है। इसमें मैंने एक ट्रिक भी लगाया, वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, जिससे कि आपको ये पता पड़ेगा कि ये कर्व कैसे दिख रहा है यहाँ पे, ओके। तो देखो सबसे पहले मैंने क्या किया ना कि यहाँ पे आठ तक, जीरो से लेके आठ, मतलब हमारे पास नौ जो है टोटल ये लाइंस, मतलब ये ड्रॉ हो रहा है, ठीक है, एक दो तीन चार, आ, नहीं नहीं, तो देखो यहाँ पे है अपने पास, यहाँ पे कितना जा रहा है ये देखो, तो यहाँ पे नौ तक चलेगा ये, ठीक है, जीरो से लेके नौ तक जाएगा। जाने के बाद से मैंने क्या किया, यहाँ पे आर्क ड्रॉ किया। आर्क क्या होता है आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि कभी भी आपको जैसे एंगल के साथ खेलना हो, मतलब आपको एक ऐसा सर्कल ड्रॉ करना है जो कि आधा हो, ठीक है, उसका आधा पार्ट ही दिखे आधा ना दिखे, ओके, तो बहुत तरीके से आप जुगाड़ लगा के कर सकते हो, लेकिन प्रॉपर जो तरीका है वो आर्क है, ठीक है। आर्क में आपको एंगल देना होता है और उसके बाद से स्वैप वैल्यू देना होता है। तो स्वैप वैल्यू क्या करता है कि जैसे एंगल आपने स्टार्टिंग एंगल दिया ना, तो वो स्टार्ट कहाँ से करेगा और स्वैप कहाँ तक करेगा, ठीक है। तो जैसे मान लो आपको 90 डिग्री बताना है तो आपने क्या बोला उसको कि जीरो से लेके 90 तक करो, तो वो 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ करते हुए एक सर्कल बनाएगा जो कि उतने तक ही हुआ। या फिर आपने आर्क ग्राफ देखा ही होगा कहीं ना कहीं प्रेजेंटेशन में कहीं भी, तो वो कोई कोई सर्कल होता है वो आधा ड्रॉ होता है, कोई कोई होता है वो पूरा मतलब बीच में से ऐसे गायब होता है, समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा। तो वो चीज़ अगर आपको ड्रॉ करनी है तो इसमें बहुत ही बेहतरीन है ये, ओके। तो ये आर्क बहुत ज़रूरी है। आर्क में हमको क्या रेक्टेंगल चाहिए, रेक्टेंगल का ही इस्तेमाल करके आप क्या सर्कल्स वो ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल यहाँ पे दिया है, ये वैल्यूज़ मैं आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ, पहले आप ये समझ लो। यहाँ पे मैंने क्या किया कि ये जो रेडियस मैंने यहाँ पे बनाया है ना ट्वेंटी, वो मैंने यहाँ पे इसको दे दिया। उसके बाद से मैंने क्या बोला, starting angle degree, starting angle degree कितनी होनी चाहिए, नाइन्टीज होनी चाहिए। तो ये नाइन्टी फ्लोट में जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ तक चलेगा, वन एटी, ठीक है। तो ये क्या करेगा, सीधा, और क्या करेगा कि एक आधा सर्कल ये ड्रॉ कर देगा, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आधा सर्कल ये ड्रॉ है, ठीक है। तो ये कर देगा। अब ये जो चीज़ है ना, ये देखो, ये विड्थ क्या है, विड्थ जो है ये पूरा स्पेस लेगा, मतलब अपना जीरो वाला एंगल ये है आपको पता है, और अगर आप विड्थ करते हो तो मतलब कि जीरो से लेके कहाँ तक आएगा, ये राइट साइड तक आएगा, ठीक है, यहाँ तक आएगा पूरा। तो इसीलिए मैंने विड्थ प्लस टू किया है। ये ये थोड़ा सा वैल्यू के साथ आपको खेलना होता है ताकि आपको एग्जैक्ट रिजल्ट वहाँ पे मिल पाए, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने भी किया है, यहाँ पे एग्जैक्ट रिजल्ट पाने के लिए मैंने प्लस टू कर दिया है। तो ये थोड़ा सा और बेहतरीन यहाँ पे दिख रहा है। अगर मान लो कि मैं थ्री फोर करूँगा तो आप देखना कि ये जो है ये सर्कल है ना थोड़ा सा छोटा बड़ा होगा। मान लो कि मैं यहाँ पे फिफ्टी कर देता हूँ, ठीक है, तो देखो क्या होगा, ये देखो पूरा प्लेन हो गया, ठीक है। तो यही इसके वैल्यू के साथ आपको खेलना होता है, ओके। तो ये पूरा हो गया। और ये हाइट क्या है, height into I, into I करेंगे तो ये क्या करेगा कि ये पाँच हमको यहाँ पे ड्रॉ करके दे देगा, बाई फाइव किया है तो मैंने। अगर मान लो कि मैं यहाँ पे सेवन करता हूँ, ठीक है, तो ये देखो सात हमको यहाँ पे ड्रॉ करके दे देगा, ठीक है। तो जितना आपको चाहिए उतना आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। मान लो मेरे को फाइव चाहिए तो मैंने फाइव यहाँ पे कर दिया है ना, बेहतरीन चीज़, कितना आसान है ये। केवल आपको एक लूप चलाना है यहाँ पे और कुछ भी नहीं करना है। वही सेम चीज़ अब हमारे पास इधर भी है, ठीक है, वही सेम चीज़ इधर भी है। तो हम, मैंने क्या बोला था कि उधर अगर आप विड्थ करते हो तो जो आपका एंगल होगा वो पूरा कवर करेगा, मतलब कि जीरो से लेके यहाँ से और यहाँ तक आएगा, ठीक है। लेकिन अगर केवल आप जीरो सेलेक्ट करते हो तो, तो आपका स्टार्टिंग में भी हो जाएगा, बस आपको ये वैल्यू चेंज कर देना है, ठीक है। और बाकी ये फंक्शन आप, ये जो लूप है ना, ये सेम आप कॉपी करके यहाँ पे लिख दोगे तो आपका इधर का भी ये ड्रॉ हो जाएगा। बहुत ही ईजी है ना, बहुत ईजी है। और कुछ भी आपको चेंज नहीं करना है, खाली आपको जीरो है, ठीक है। तो मेरे को इधर थोड़ा सा और एक्यूरेट वैल्यू चाहिए था तो मैंने माइनस फाइव, जितने माइनस तक चले जाओ जहाँ तक आपका मतलब एक्यूरेट वैल्यू नहीं मिलता है। और वही मैंने क्या किया है कि हाइट इंटू आई किया है इसको आइट्रेट कराने के लिए, बाई सिक्स कर दिया है तो मेरे को छः यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। और वही मैंने किया है यहाँ पे रेडियस पास कर दिया है बस, और कुछ भी नहीं किया है। और वही स्वैप वैल्यू में, स्वैप वैल्यू में देखो मैंने ऊपर प्लस नाइन्टी में लिया था तो यहाँ माइनस नाइन्टी में लिया है, है ना अमेजिंग चीज़। आप कितनी आसानी से ट्रिक लगा के इस चीज़ को कर सकते हो। और बाकी लास्ट में इसको मैंने क्लोज कर दिया है। तो बस इतना ही है, इतने में आपका ऐसा आउटपुट यहाँ पे दिखने लग जाएगा। ओके, कुछ भी नहीं करना उसके बाद से। अब देखो ये जो लाइन ड्रॉ करना ना, लाइन वाला मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है यहाँ पे, मेरे मेरे वीडियोस में आप जाके देखोगे लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं, तो ये मैंने सब यहाँ पे बता रखा है। मैं आपको ये दिखा देता हूँ यहाँ पे। आ, देखो यहाँ पे ये लाइन वाला है ना, पाथ वाला, ठीक है, ये पाथ इफेक्ट, इसको जाकर देख लेना, आपका लाइन का एक ही कंसेप्ट बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसी में पाथ इफेक्ट का भी मैंने जिक्र किया है, तो ये आप समझ जाओगे कि ये जो सेक्शन है ये, ठीक है, ये कैसे ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए तो प्लीज़ जाके देखना, और बाकी मैं आप डायरेक्ट इस पे आता हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बहुत सिंपल है भाई, बहुत सिंपल। यहाँ पे मैंने क्या किया है कि एक रेक्टेंगल मतलब एक रॉ लिया है यहाँ पे, और देखो लास्ट में आपको ये ड्रॉ कंटेंट ज़रूर करना है, ठीक है, तभी आप इस पर, अगर मैं इसको हटाता हूँ ना तो देखो क्या हुआ, तो ये देखो गायब हो गया मेरा पूरा, ठीक है। तो इसके लिए आपको ये ड्रॉ कंटेंट करना ज़रूरी है, तभी आप इस पर आगे कुछ भी लिख पाओगे। अब उसके बाद से अब देखो ये क्योंकि एक बॉक्स है, क्या है, एक बॉक्स है, हमने यहाँ पे बना के रखा था, ठीक है, ये देखो। तो अब इसके अंदर हमको ये सारे कंटेंट भी तो ड्रॉ करने हैं ना भाई, तो ये कित ये बहुत आसान है, ये तो आप कर ही लोगे। नॉर्मल कंपोजेबल फंक्शन आप बनाते हो तो बस वैसे ही है, इसके अंदर आपको कंटेंट इसके अंदर चिपका देना है। जैसे रॉ में मैंने लिया है, इसको मैं थोड़ा और छोटा कर लेता हूँ, तो देखो मैंने यहाँ पे रो में लिया है और वही एक कॉलम ले लिया है, लेकिन ये कॉलम के साथ थोड़ा सा खेला है मैंने। इसको देखो कंपोजेबल फंक्शन जो मॉडिफायर है ना अपना मॉडिफायर, उसके अंदर सारे सारे फंक्शंस इन लोगों ने अटैच कर दिए, उसी से आपको खेलना है। तो देखो डॉट रोटेट लगाया और मैंने माइनस नाइन्टी लगाया। तो ये जो मेरा कम, पहले तो मैंने क्या किया कि इसको ड्रॉ कर लिया, इसको पूरा मतलब सीधे में ड्रॉ कर लिया। उसके बाद से यहाँ पे ये पूरे में मैंने क्या किया कि माइनस नाइन्टी रोटेट कर दिया, तो ये मेरे को ये आउटपुट यहाँ पे मिल गया। और उसके बाद से देखो ये टेक्स्ट के बीच में स्पेसिंग थोड़ी सी दी है, तो वही टेक्स्ट स्टाइल में अगर आके आप ये सब सेट कर दोगे लेटर स्पेसिंग, तो यहाँ पे आपको ये भी मिल जाएगा, है ना आसान, कितना अमेजिंग है आप सोच लो, ठीक है। और बाकी ये टेक्स्ट मैंने नॉर्मल लिया है। और उसके बाद से फिर मैंने अब देखो ये दोनों रो था ना, जो रो हमने लिया था उसको मैंने क्या किया था कि आधा आधा डिवाइड कर दिया था, ठीक है, आधा आधा डिवाइड कर दिया था, तो इसीलिए मेरे को आधा ये इधर देखने को मिल रहा है, तो आधा ये इधर देखने को मिल रहा है।
अवाल चीज़ है ना, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि ये रिस्पॉन्सिव नहीं है, ये रिस्पॉन्सिव है, पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिव है। अगर मान लो कि मैं इसको फिल मैक्स विड्थ करता हूँ ना, देखो आप बोलोगे कि रिस्पॉन्सिव नहीं है तो अपने आप ही एडजस्ट कर लेगा फिल मैक्स विड्थ, ठीक है। ये देखो अपने आप एडजस्ट किया कि नहीं किया, मैंने इसमें कुछ भी किया, कुछ भी नहीं किया, अपने आप एडजस्ट कर रहा है सब कुछ, ठीक है। अगर ये जो स्पेस है ये मैंने इसी हिसाब से ही यहाँ पे सेट किया है, तो अगर आप इसको और सेट करना चाहते हो तो और भी अच्छे तरीके से सेट कर सकते हो, ठीक है। ये कुछ भी हार्ड कोडेड नहीं है, सब Canvas का इस्तेमाल करके बवाल चीज़ वाला है। तो ये तो Canvas का बहुत बेसिक पार्ट है ब्रो। अगर इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा ना, मतलब जैसे जैसे मैं इंप्रूव करते जा रहा हूँ आप सीखते जाओगे ना, तो मतलब एक सॉलिड अंडरस्टैंडिंग होगी ना आपके अंदर, तो Canvas में जो कॉन्फिडेंस होगा आप किसी भी टाइप का यूआई बना सकते हो, ठीक है। मैंने तो बस यहाँ पे ये एक बनाया है, ऐसे ऐसे आप हज़ारों बना सकते हो, ठीक है। अभी आप कितना भी, मैंने पिछले कल पिछले कैलेंडर कैलेंडर में कितने अमेजिंग अमेजिंग चीज़ें कितनी आसान तरीके से आपको समझा दी थी, ठीक है। वैसे ही ये भी है, और आने वाले टाइम में ना मैं बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन वीडियोस Canvas पे लेके आने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आप एक बहुत ही मतलब आ, ऐसे टाइप के डेवलपर होना जो सोचते हो कि हर चीज़ आप खुद से बनाओ, ठीक है, और हर चीज़ पे आपका कंट्रोल हो और आप अपने नॉलेज को एकदम बूस्ट करना चाहते हो ना हाई लेवल पे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो अब तो कर ही दो, ठीक है, अब तो कर ही दो। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। इस वीडियो का एम रखते हैं बीस लाइक का, ठीक है, और सब्सक्राइब जितने लोग देख रहे हैं उतने लोग तो करो ही, ओके। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अगली वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, तो बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लेना ताकि मज़ा आए, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।